राम स्कूल जा चुका है, आप इसे english में कैसे कहेंगे या कैसे पता करेंगे कि ये जो सेंटेंस जो मैंने अभी रिपीट किया, राम स्कूल जा चुका है, ये किस टेंस का है? क्या ये पास्ट टेंस का है या फिर ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का है? क्या इसमें वॉज लगने वाला है, क्या इसमें हैव हैज लगने वाला है, क्या इसमें मेन मेन वर्ब का कौन सा फॉर्म लगने वाला है, कैसे पता करेंगे और इस तरह के सेंटेंस कैसे हम english में बोलेंगे, अपने डेली लाइफ में कैसे इसका यूज करेंगे, आज हम इस वीडियो में यही सीखने वाले हैं। तो students, welcome you, this is student point academy और ये है english speaking course का लेक्चर नंबर 11 और इसमें हम करने वाले हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। इस तरह के परफेक्ट टेंस में हम जो क्वेश्चन करने वाले हैं, ओके, जिस तरह के सेंटेंस हम लेने वाले हैं, उसका एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं। राम स्कूल जा चुका है, ये positive, it means affirmative sentence. Ram school नहीं जा चुका है, ये निगेटिव सेंटेंस। उसके बाद क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंस आएंगे, क्या राम स्कूल जा चुका है, ओके, और इसी में interrogative, affirmative, okay, negative, sorry interrogative negative sentence में क्या राम स्कूल नहीं जा चुका है, ये हम देखने वाले हैं। ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पूर्ण वर्तमान काल। कौन सा वर्तमान काल? पूर्ण वर्तमान काल, मतलब ऐसा समय जो पूरा हो चुका है, अभी अभी वर्तमान में पूरा हो चुका है। ओके, तो जो काम हमने वर्तमान में मतलब प्रेजेंट में कंप्लीट कर लिया है, ध्यान से सुनिए, जो काम हमने प्रेजेंट में वर्तमान में कंप्लीट कर लिया है, उस काम के बारे में हम english में कैसे कहेंगे, वो हम आज के इस लेक्चर में करने वाले हैं। आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए studentpointacademy चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो स्टूडेंट्स, ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की जो पहचान है उसे हम कैसे करेंगे वो आपको बता दूं। देखिए, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में जब भी हम हिंदी में सेंटेंस कहेंगे तो उसके लास्ट में इस सेंटेंस की एंडिंग चुका है, चुकी है या चुके हैं से होगी। जैसे वह आ चुका है, वह जा चुका है, वे यह काम कर चुके हैं, जिसे हम english में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और हिंदी में पूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। ओके, ध्यान में रखिए। अब इसका जो फॉर्मूला है बहुत सिंपल है। ओके, फॉर्मूला है सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज, ऑब्लिक है बीच में यहां पर, तो सब्जेक्ट के बाद या तो हैव लगेगा या हैज लगेगा। कब हैव लगेगा कब हैज लगेगा ये ऊपर दिए गए सब्जेक्ट पर डिपेंड करेगा। उसके बाद जो मेन वर्ब है उसका थर्ड फॉर्म लगेगा और उसके साथ यहां पर लग जाएगा ऑब्जेक्ट। सिंपल सा formula, subject plus have has plus third form of main verb plus object. Okay, इसी में ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, निगेटिव सेंटेंस में क्या हो जाएगा, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लग जाएगा। उसके बाद इंट्रागेटिव अफर्मेटिव, इंट्रागेटिव निगेटिव, मतलब इसी यही इसका बेस सेंटेंस है और इसी बेस सेंटेंस के हम फोर मेन बेस फोर सेंटेंस देखने वाले, मतलब फोर तरह के फॉर्मूले देखने वाले। सो स्टूडेंट्स देखिए, अगर सब्जेक्ट में आई वी यू दे अगर है तो इन सब्जेक्ट के साथ हैव लगता है। अगर सब्जेक्ट में ही शी इट या किसी व्यक्ति का नाम हो तो ऐसे सब्जेक्ट अगर हो तो उसके साथ हैज लगता है। ओके, ध्यान में रखिए। अब आइए इस तरह के सेंटेंस को कैसे कंप्लीट करते हैं, मतलब किस इस तरह के सेंटेंस किस तरह से होते हैं उसके हम एग्जाम्पल देख लें। तो देखिए, वह अपने मित्र को पत्र लिख चुकी है। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले फॉर्मूले को समझते हुए आगे बढ़ते हैं। फॉर्मूले में है subject plus have has plus third form of main verb plus object. अब मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म हम कैसे देखेंगे, तो इस क्वेश्चन को समझते हैं। यहां पर जो सेंटेंस है उसे देखते हैं। वह अपने मित्र को पत्र लिख चुका है। यहां पर क्रिया कौन सी हो रही है? यहां पर लिखने की क्रिया हो रही है। लिखने को english में क्या कहते हैं? राइट। लिखने को english में कहते हैं write. Okay, let me change the ink. <clears throat> Write ये मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। इसका सेकेंड फॉर्म होता है रोट और इसका थर्ड फॉर्म होता है रिटर्न। ओके, ये है फर्स्ट फॉर्म, ये है सेकेंड फॉर्म, ये है थर्ड फॉर्म। इन तीनों का मतलब लिखना ही होता है। ओके, पर राइट यानी लिखना, रोट यानी लिखा और रिटर्न यानी लिख चुका है। समझ में आ रहा है? तो इसलिए यहां पर हम रिटर्न यूज करते हैं third form of main verb के रूप में। तो ये हो गया भाई वर्ब, लिखना की क्रिया हो रही है यहां पर, तो ये हो गया वर्ब। ओके, वह ये हो गया सब्जेक्ट और अपने मित्र को ये हो गया ऑब्जेक्ट। आइए इसे अरेंज कैसे करेंगे। सब्जेक्ट क्या है? वह। वह के लिए लगाते हैं ही। ही, ही के साथ क्या लगने वाला है? हैज। तो लिखेंगे ही हैज। उसके बाद क्या है? Third form of main verb, मतलब राइट का थर्ड फॉर्म है रिटर्न, तो लिखेंगे रिटर्न। ही हैज रिटर्न, क्या लिख चुका है? पत्र। ही हैज रिटर्न लेटर या फिर a letter. He has written a letter, किसे? अपने मित्र को। तो he has written a letter to, sorry यहां पर शी आने वाला है क्योंकि लिख चुकी है। ओके, वह अपने मित्र को पत्र लिख चुकी है, तो यहां पर आ जाएगा she has, she has written a letter to her. उसकी बात हो रही, उसकी मतलब यहां पर वह कौन है? वह यह लड़की है। ओके, अगर वह लड़का होता तो यहां पर ही आता, क्योंकि यहां पर इसी के बारे में बात हो रही है, सब्जेक्ट के बारे में ही बात हो रही है। तो she has written a letter to her friend.
ओके, उसके बाद राम स्कूल जा चुका है, तो क्रिया कौन सी हो रही है? जाने की। तो जाने के लिए हम कहते हैं गो। गो का सेकेंड फॉर्म होता है वेंट और गो का थर्ड फॉर्म होता है गॉन। ओके, गो यानी जाना, वेंट यानी गया, गोन यानी जा चुका है। ओके, तो राम स्कूल जा चुका है तो लिखेंगे राम। नए नेम है तो नेम के साथ हेल्पिंग वर्ब यहां पर आ जाएगा has. So Ram has gone to school, है ना सिंपल। उसके बाद वे अपना कार्य समय पर पूर्ण कर चुके हैं, तो पूर्ण करना मतलब कंप्लीट करना। ओके, तो यहां पर यह आ गया कंप्लीट। इसका सेकेंड फॉर्म होता है कंप्लीटेड। ओके, कंप्लीटेड, और थर्ड फॉर्म भी होता है कंप्लीटेड। यही सेकेंड फॉर्म है, यही थर्ड फॉर्म है और ये फर्स्ट फॉर्म है। ओके, तो आइए इसे लिखते हैं। दे, वे के साथ आएगा दे, दे के साथ क्या आने वाला है भाई? Have. So they have completed, they have completed, completed वे अपना काम, अपना, अपना मतलब उनका खुद का काम, वे अपना काम पूर्ण, पूर्ण कर चुके हैं, मतलब वे उनका काम, उनका खुद का काम पूर्ण कर चुके हैं। So they have completed their work, their work. और कब कंप्लीट किया उन्हें? समय के पहले। सो बिफोर, बिफोर टाइम, समय के पहले उन्होंने अपना काम पूर्ण कर लिया है। समझ में आया? ये था सब्जेक्ट, ये था वर्ब पूर्ण करना, ओके, और ये है ऑब्जेक्ट, अपना कार्य समय के पहले। ओके, ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट और अदर में चला जाएगा। उसके बाद आते हैं, मीरा यह फिल्म देख चुकी है, तो देखने के लिए होता है वॉच। देखिए देखने के लिए सी भी होता है, सी यानी देखना, वॉच यानी देखना, किसी व्यक्ति को देखना। ओके, आप किसी ट्री को देख रहे हैं, किसी समंदर को देख रहे हैं, तो वहां पर सी आ जाएगा, S double E C. Okay, अब यहां पर अगर आप पिक्चर देख रहे हो तो उसमें आ जाएगा वॉच, वॉच यानी भी देखना ही होता है। सो वॉच और इसका ये है फर्स्ट फॉर्म और इसका सेकेंड और थर्ड फॉर्म होता है वॉच्ड, ईडी लग जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा मीरा हैज वॉच्ड यह फिल्म, मींस दिस पिक्चर या फिर दिस मूवी। ओके, मीरा यह मूवी देख चुकी है। उसके बाद हम खाना खा चुके हैं, तो ये आ जाएगा वी हैव, खाना खाने के लिए होता है ईट यानी खाना, तो खाना खाना इसके लिए होता है ईट। किसी भी चीज को खाने के लिए हम English में वर्ड यूज करते हैं ईट। इसका सेकेंड फॉर्म होता है eaten, ate, E E A T, उसके बाद ए टी ई, ईट, एट, और थर्ड फॉर्म होता है ईटन। ओके, तो ये हो गया फर्स्ट फॉर्म, ये सेकंड फॉर्म, ये थर्ड फॉर्म। इसमें हमें थर्ड फॉर्म यूज करना है। तो वी हैव ईटन, हम खाना खा चुके हैं, तो खाने के लिए क्या होगा, फूड। ओके, अब यहां पर अगर सुबह का खाना होता तो हम अलग वर्ड यूज करते, रात के खाने के लिए अलग वर्ड करते, नाश्ते के लिए अलग वर्ड करते। ओके, बस यहाँ पे हमने खाना यूज किया है तो हम यहाँ पे फूड ही लिखेंगे। So we have eaten food, हम खाना खा चुके हैं। तो ये थे पॉजिटिव सेंटेंस। अब इन्हीं के हम देखने वाले हैं निगेटिव सेंटेंस। तो आइए अब देखते हैं इसके निगेटिव सेंटेंस। निगेटिव सेंटेंस में है सब्जेक्ट, देखिए फॉर्मूला वही है, subject plus have has plus third form of main verb plus object. बस एक्स्ट्रा क्या लगा है, नॉट. निगेटिव के लिए यहाँ पे नॉट लगा दिया गया, वो भी कब, हेल्पिंग वर्ब के बाद। तो subject plus have has plus not plus third form of main verb plus object, इस तरह से ये होता है। तो आइए देखते हैं, अभी हमने हर बार हम ऐसे ही करते हैं, हमने जो पिछले ऊपर सेंटेंस फाइव सेंटेंस लिए थे वही फाइव सेंटेंस हम नीचे लेने वाले हैं। ओके, ताकि सेंटेंस आपको रिपीट होता है तो इजीली समझने में मजा आता है कि किस तरह से फ्लक्चुएट हो रहे हैं, किस तरह से चेंजेस हो रहे हैं। सो, वह अपने मित्र को पत्र लिख चुकी है, तो लिखेंगे she has, वह अपने मित्र को पत्र नहीं लिख चुकी है, तो she has not written letter to her friend. उसके बाद राम स्कूल नहीं जा चुका है, तो इसमें आ जाएगा राम, राम के साथ हैज, हैज के साथ not, Ram has not gone to school. Okay, उसके बाद वे अपना कार्य समय के पहले पूर्ण नहीं कर चुके हैं, सो आएगा they have not, they have not completed their work before time. वह अपना कार्य समय के पहले पूर्ण नहीं कर चुके हैं। उसके बाद यहां पर है फिर मीरा यह फिल्म नहीं देख चुकी है, तो यहां लिखेंगे Meera has not watched this movie.
Okay, Meera has not watch this movie, Meera यह पिक्चर नहीं देख चुकी है। उसके बाद हम खाना नहीं खा चुके हैं, तो क्या आ जाएगा, we have not, we have not eaten food, हम खाना नहीं खा चुके हैं। हम खाना अभी तक नहीं खा चुके हैं, तो उसमें आप आएगा we have not eaten food yet, Y E T yet मतलब अभी, ओके, अभी तक हमने नहीं खाया खाना। तो इस तरह से ये होते हैं। अब आइए इंट्रागेटिव अफर्मेटिव सेंटेंस देखते हैं, जो क्वेश्चन वाले होंगे, पर क्वेश्चन वाले के साथ ये होंगे निगेटिव में। ओके, सॉरी निगेटिव नहीं पॉजिटिव होंगे। इंट्रागेटिव अफर्मेटिव सेंटेंस क्वेश्चन वाले पर पॉजिटिव। ओके, सो देखिए अभी क्या हो गया, पहले हमारा जो फॉर्मूला था वो था subject plus have has plus third form of main verb plus object. अभी इसमें क्या हो गया, इसमें क्वेश्चन मार्क लगाने के लिए हैव हैज सामने आ गया। ओके, तो यहां पर हैव हैज से सेंटेंस स्टार्ट हो गए। तो क्या वह, वह अपने मित्रों को पत्र लिख चुकी है, तो क्या आ जाएगा, has, has she, has she written a letter to her friend. Okay, उसके बाद राम स्कूल जा चुका है, क्या राम स्कूल जा चुका है, तो कहेंगे has Ram gone to school. Okay, उसके बाद क्या वे अपना कार्य समय के पहले पूर्ण कर चुके हैं, बताइए फटाफट क्या आएगा। अब आप बता सकते हैं क्योंकि इस तरह के सेंटेंस हमने रिपीट किए हुए हैं, अब आप बता सकते हैं क्या वे अपना कार्य समय के पहले पूर्ण कर चुके हैं, तो आ जाएगा have they, have they completed their work before time. उसके बाद क्या मीरा यह फिल्म देख चुकी है, कैसे लिखेंगे इसके लिए, सो, क्या मीरा यह फिल्म देख चुकी है, तो क्या आ जाएगा, has Meera watched this movie.
क्या मीरा यह पिक्चर देख चुकी है, फिल्म देख चुकी है, सब में क्वेश्चन मार्क लगाया जाएगा। उसके बाद क्या हम खाना खा चुके हैं, तो हम मतलब वी, तो वी के पहले क्या आ जाएगा, हैव, तो आ जाएगा हैव वी ईटन फूड, क्या हम खाना खा चुके हैं। ओके, इसके बाद चलते हैं इंट्रागेटिव निगेटिव सेंटेंस की ओर। ओके, जिसमें क्वेश्चन मार्क वाले होंगे पर निगेटिव सेंटेंस होंगे। जैसे ऊपर हमने देखा था क्या वह अपने मित्र को पत्र लिख चुकी है, अब हम देखेंगे क्या वह अपने मित्र को पत्र नहीं लिख चुकी है। तो इसमें कैसे लिखेंगे, हैज, फॉर्मूला देख लेते हैं, हैव हैज के बाद नॉट और उसके बाद subject plus third form of main verb plus object, है ना सिंपल। तो यहां पर आ जाएगा has not, has not she, okay, has not she written a letter to her friend. उसके बाद क्या राम स्कूल नहीं जा चुका है, क्या राम स्कूल नहीं जा चुका है, तो उसमें आ जाएगा has not Ram gone to school. उसके बाद क्या वे अपना कार्य समय के पहले पूर्ण नहीं कर चुके हैं, तो आ जाएगा have not they completed their work before time. उसके बाद क्या मीरा यह फिल्म नहीं देख चुकी है, तो क्या आ जाएगा यहां पर has not Meera watched these movie. Okay, इन सब में क्वेश्चन मार्क लगेगा साथ में। उसके बाद लास्ट है क्या हम खाना नहीं खा चुके हैं, तो क्या आ जाएगा have not we eaten food. Okay, क्या हम खाना नहीं खा चुके। तो देखिए इस तरह से ये था present perfect tense. Present perfect tense तभी यूज किया जाता है जब कोई काम वर्तमान में पूर्ण किया गया हो। जो काम वर्त का वर्तमान में पूरा होता है, मतलब प्रेजेंट टाइम में आपने अभी-अभी किसी काम को पूरा किया है और वो काम कंप्लीट हो चुका है, पूर्ण हो चुका है। ओके, तो ऐसे काम को आप प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में मतलब पूर्ण वर्तमान काल में बता सकते हैं। और इस तरह के सेंटेंस को, इस तरह के किए गए काम को आप english में कैसे बताएंगे, वो हमने इस वीडियो में देखा है। तो students, I hope that definitely ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और वीडियो सही में बहुत ही अच्छा लगा है तो आप जितने लोगों को जानते हैं उन सभी लोगों तक इन वीडियोस को पहुंचाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि english में बात करना ये हर किसी की नीड है, हर कोई चाहता है। और आपकी वजह से अगर किसी की मदद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, और आपकी वजह से अगर मेरी भी मदद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जितने व्यूअर्स मेरे वीडियोस को देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को अदर तक शेयर करें। ओके, सो स्टूडेंट्स, हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए student point academy और जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye. और आई होप दैट कि हम जो चीज़ें आपको समझा रहे हैं, सिखा रहे हैं, वो आप अपनी डेली लाइफ में, अपने डेली लाइफ में बोलने के लिए यूज़ करेंगे, ज़रूर करेंगे, ये मेरी पूरी उम्मीद है। और साथ में व्हाट्सअप की लिंक तो नीचे दी हुई रहती है, ओके, व्हाट्सअप लिंक्स में आकर हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से कनेक्ट हो जाइए और आप जो भी वीडियोस देखकर हमारा वर्क कर रहे हैं उसे कंप्लीट करके हमें व्हाट्सअप जरूर कीजिए, हम ज़रूर चेक करेंगे आपने सही किया है या नहीं। और उसके साथ साथ मैं एक और बात कहना चाहूँगा कि यहाँ पर हम हर दिन चार फॉर्मूले देखते हैं, हर लेक्चर में चार फॉर्मूले बताते हैं आपको, हर एक फॉर्मूले के आपको 20 सेंटेंस बनाने, मतलब चार फॉर्मूले के 80 सेंटेंस दिन में रोज, इतना काम तो आपको करना ही है। अगर आप इतना काम नहीं करेंगे तो मुश्किल है कि आप english फ्लुएंटली बोल पाएंगे। अगर आपको बोलना है, अगर आप करना है तो आप इतना काम तो ये आपका होमवर्क है भाई, और आपका होमवर्क ही आपकी प्रैक्टिस है जो आपको ही करनी है। मैं मेरा काम कर रहा हूं, मैं आपको रास्ता दिखा रहा हूं कि ये रास्ता है, आपको इस पर चलना है। उस रास्ते पे मैं अपने कंधे पर बिठाकर आपको वो रास्ता पार नहीं करवा सकता, रास्ता आपको ही चलना है, रास्ता दिखाना मेरा काम है, मैंने दिखाया है, उस रास्ते पे आपको चलना है, मतलब प्रैक्टिस आपको करनी है। मैंने सिखाया है कि इस तरह के सेंटेंस को english में कैसे बोला जाता है, आपको वर्ड पावर इंक्रीज करना है, समझ में आ रहा है? आपको डिक्शनरी पढ़नी है, आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है, english न्यूज़पेपर पढ़िए, english बुक पढ़िए, नए नए सेंटेंस को मार्किंग कीजिए, याद कीजिए, उसके वर्ड पावर को अपने पास रखिए और उन सेंटेंस का, ओ, सॉरी, उन वर्ड्स का अपने सेंटेंस में english में बोलते समय उसका यूज कीजिए। आप बहुत जल्द english बोलना बहुत जल्दी सीख जाएंगे। दोस्तों, english सीखना ये एक महीने का काम नहीं है। लोग कहते हैं कि हम एक दिन में, छह दिन में, एक महीने में english सिखा देंगे, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। लैंग्वेज है और ये प्रैक्टिस से ही होगा, जितना प्रैक्टिस करोगे उससे ही होगा, करने से ही होगा, एक बात ध्यान में रखिए। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.